Hello friends, welcome to my channel. Friends चलिए बात करते हैं कल के दिन यानी वेडनेसडे के दिन मार्केट में कैसे हम ट्रेड प्लान कर सकते हैं, कैसे trading कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स बात करते हैं आज के trading सेटअप के बारे में, जो कल ऑलरेडी हमने डिस्कस किया था। कल हमने डिस्कस क्या किया था कि मार्केट अगर इस लेवल के ऊपर निकलेगा then हम बाय की प्लानिंग नहीं करेंगे, हम सेल की प्लानिंग करेंगे। रीज़न क्या था कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रूशियल एक रेजिस्टेंस लेवल है, ऑलमोस्ट 38,000 का लेवल भी है। तो इस केस में मार्केट फर्स्ट टाइम में कभी इस लेवल को क्रॉस नहीं करेगा, इसको 2-3 बार हिट करने के बाद ही क्रॉस करेगा। Then हमारा परफेक्ट सेल यहाँ बनता है। लेकिन गैप अप होने के बाद मार्केट गैप डाउन हुआ। गैप डाउन हुआ तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे हुआ। अगर आप देखेंगे प्रीवियस स्विंग लो था, ये आपका लेवल था सपोर्ट का, मार्केट ठीक उसी के सपोर्ट के आसपास आपका ओपन हुआ। अब देखिए सपोर्ट पे ओपन होने का सब बात क्या होता है कि मार्केट को डायरेक्टली इस लेवल को ब्रीच करके नीचे जाना चाहिए था, ठीक है। लेकिन मार्केट ने यहाँ पे सस्टेन किया और सस्टेन करके एक अच्छा सा पुल बैक दिया। पुल बैक देने के बाद अगेन जो रेजिस्टेंस था प्रीवियस डे का, ऑलरेडी ये बड़ा रेजिस्टेंस था, एक छोटा रेजिस्टेंस था, यहाँ पे मार्केट ने रेजिस्टेंस फेस किया और इसका साफ सेल ऑफ आया। एक टाइम पे मार्केट ये लग रहा था कि मार्केट इस सपोर्ट को ब्रेक करके अच्छा खासा नीचे जाएगा, लेकिन मार्केट ने अगेन यहाँ पे धोखा दिया और फिर मार्केट यहाँ से सपोर्ट आ गया, बाइंग मतलब यहाँ से प्रेशर फिर से आ गया और मार्केट अच्छा खासा ऊपर गया। Then इस टाइम पे मैंने मार्केट में वार्न किया था अपने टेलीग्राम चैनल पे कि आप जितने भी लॉन्ग्स हैं सभी को आप क्लोज कर लिए, क्योंकि इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया है, और उसका देखा सडन फॉल मार्केट में आया। लेकिन इसके बाद भी मार्केट जो ये ट्रेंड लाइन अगर आप देख रहे हैं इसको बार बार सपोर्ट ले रहा है और यहाँ पे बाइंग आने के बाद 37,800 के आसपास जो इंपॉर्टेंट लेवल है, बार बार इस लेवल के बाद मार्केट वापस से रिबाउंड किया और एक टाइम 38,000 को क्रॉस करके ट्रेड कर रहा था। लेकिन लास्ट कपल ऑफ our में प्रॉफिट बुकिंग आई, क्योंकि जाहिर सी बात है इसके ऊपर ज़्यादा लोगों को कॉन्फिडेंस है, प्रॉफिट बुकिंग कर मार्केट को नीचे लेकर आ गए। चलिए अब बात करते हैं कल के trading सेटअप के बारे में। तो कल का trading सेटअप बहुत ही क्लियर है, आपको ये ट्रेंड लाइन दिख रही है, ठीक है। इस ट्रेंड लाइन को सपोर्ट मार्केट लेते हुए आगे बढ़ रहा है। अगर इसको थोड़ा सा चार्ट को छोटा करें तो आपको क्लियरली विजिबल होगा कि इस ट्रेंड लाइन को सपोर्ट लेते हुए मार्केट जो हमारा आगे बढ़ रहा है, जब से मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट किया है। क्लियर। अब देखें 1 2 3 4 5 टाइम। अब मार्केट जब इस ट्रेंड लाइन को वापस आएगा, ध्यान रखिए इस ट्रेंड लाइन के पास मार्केट जब वापस आएगा आपका, that means that is level of 37,760 का लेवल है, then आपको वॉच आउट करना होगा। ऑन the other hand जितने भी स्विंग लो हैं देख सकते हैं, स्विंग हाई है, ये स्विंग लो आपके एज ए सपोर्ट भी काम करने वाला है। That means यहाँ पर अगर आप देखेंगे ध्यान से तो ये आपका स्विंग लो भी है प्लस एक ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस भी है, तो दोनों चीज़ यहाँ पे काम करने वाली हैं। तो अगर मार्केट कल गैप डाउन ओपन होता है, ध्यान रखिए मार्केट अगर गैप डाउन ओपन होता है और इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके नीचे ट्रेड करता है, then हम सेल की साइड की पोजीशन बना सकते हैं। टारगेट हमारा इस स्विंग तक का टारगेट, स्विंग लो तक का टारगेट होना चाहिए। अगर मार्केट इसको ब्रेक करता है then आपका लेटेस्ट जो स्विंग लो है that is this one. That means अगर आप देखेंगे 37,680 का पहला आपका टारगेट होगा, then second target आपका 37,470 का आपका सेकंड टारगेट होने वाला। मीन्स अगर मार्केट गैप डाउन होता ओपन होता है इन ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके then.
अदरवाइज मार्केट अगर गैप डाउन ओपन नहीं होता, मार्केट अगर आपका साइडवेज ओपन होता है, ध्यान रखिए मार्केट अगर आपका साइडवेज ओपन होता है, साइडवेज जोन कौन सा होगा, साइडवेज जोन आपका ये जोन आपका साइडवेज जोन कहलाएगा। क्लियर। अगर मार्केट इसके आसपास ओपन होता है then आपको वेट करना है किसी भी साइड में ब्रेकआउट करने का, अपर साइड ब्रेकआउट करे या डाउन साइड ब्रेकडाउन करे, तो जिस साइड ब्रेकआउट करेगा फिर उसके साइड पर आपको ट्रेड प्लान करना है। अब बात करते हैं अगर मार्केट में गैप अप ओपन हुआ तो गैप अप ओपन कितना होता है, ये देखने वाली बात है। गैप अप ओपन 38,200 के ऊपर होता है या 38,000 के पास में होता है, क्योंकि क्लोजिंग जो हुई है 37,870 की क्लोजिंग हुई है। क्लियर। तो अगर मार्केट गैप अप कितना होता है, गैप अप के ऊपर डिपेंड करता है कि मार्केट में कैसा मूवमेंट आने वाला है। फिर भी अगर मार्केट इस रेजिस्टेंस के ऊपर यानी 38,050 के ऊपर मार्केट ओपन होता है और सस्टेन करता है एटलीस्ट 15 मिनट के लिए, then आप लॉन्ग की प्लानिंग कर सकते हैं इसके ऊपर। लेकिन क्वांटिटी साइज़ छोटा रखिए, क्वांटिटी बड़ा मत रखिए, क्योंकि मार्केट ऑलरेडी बहुत सारा बुल रन में चल चुका है, तो करेक्शन एक ड्यू है। करेक्शन कल होगा, परसों होगा या कब होगा ये हमें नहीं पता, लेकिन करेक्शन आपका ड्यू है, तो उसको देखते हुए क्वांटिटी साइज आपको लिमिट करके चलनी होगी। क्लियर। अगर बात करते हैं टारगेट्स की, अगर अपर साइड में मार्केट इस लेवल को ब्रेक करता है जो आपके हाई that 38,200 का हाई है, अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक करता है then आपका नेक्स्ट टारगेट 38,400 का नेक्स्ट टारगेट है, then इसके 38,600, then 38,800 का नेक्स्ट टारगेट आपका तीन निकल कर आता है। क्लियर। तो I hope आपको बैंक निफ्टी के एनालिसिस समझ में आ गई हो कैसे कल हमको ट्रेड प्लान करना है। चलिए बात करते हैं निफ्टी के ट्रेड प्लान trading स्ट्रेट के बारे में। तो निफ्टी के trading स्ट्रेट को ओपन करते हैं। सबसे पहले डिस्कस करते हैं कल हमने क्या डिस्कस किया था। कल हमने डिस्कस किया था मार्केट में कि जैसे ही मार्केट एक रेंज को ब्रेक करता है, रेंज का ब्रेक क्या था, मार्केट हमारा ये रेंज का ब्रेक था, इस रेंज को ब्रेक करेगा एक अच्छी रैली मिलेगी, और देखिए रैली मिली यहाँ से, फिर मार्केट एक रेंज में अगेन फंस गया था इस रेंज में। तो हमने डिसाइड किया कि मार्केट अगर इसके ऊपर निकले then bye planning करेंगे, लेकिन साथ में यहाँ पे हमारे पास अगेन रेजिस्टेंस है। Clear. Market just like bank Nifty, market Nifty back gap down open हुआ, गैप डाउन ओपन होने के बाद वापस मार्केट में बाइंग आई, और फिर बाइंग आने के बाद फिर यहाँ से रेजिस्टेंस फेस करके वापस मार्केट नीचे सेल ऑफ आया। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रूशियल लेवल था सपोर्ट का, यहाँ मार्केट ने सपोर्ट लिया, then again second half फिर मार्केट ऊपर गया, फिर वापस आके यहीं सपोर्ट लिया। अगर आप देखेंगे ध्यान से तो मार्केट ने यहाँ पे एक तरह से डबल बॉटम पैटर्न बनाया और फिर मार्केट ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया इसका, तो अच्छा खासा रन मिला। क्लियर। अगर इस रैली को किसी ने कैच किया हो तो अच्छा खासा पैसा बनाया होगा। अब चलिए बात करते हैं कल के trading सेटअप के बारे में। तो कल का trading सेटअप बहुत ही क्लियर है मार्केट में, मार्केट से आपको रेंज क्लियर है बिल्कुल। 17,200 का लेवल मार्क करके रख लीजिए, ये लेवल है। अगर पैन निफ्टी इस लेवल को ब्रेक करता है then market में नेक्स्ट जो निफ्टी का लेवल आने वाला that is 17,150 का नेक्स्ट टारगेट होने वाला, और उसके बाद then आपका 17,018 का टारगेट आपका होने वाला। That means first target आपका ये होने वाला, सेकंड टारगेट आपका ये होने वाला। अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक डाउन करता है तो या गैप डाउन ओपन होता है तो क्लियर। लेकिन अगर गैप डाउन मान ले गैप डाउन डायरेक्टली इसके आसपास ओपन होता है 17,150 के आसपास में डायरेक्ट गैप डाउन ओपन होता है, then आपको बाइंग की एक अपॉर्चुनिटी देखनी पड़ेगी कि आपका मार्केट का सपोर्ट लेवल एक बाउंस बैक बनता है। क्लियर। अगर मार्केट साइडवेज ओपन होता है, साइडवेज जोन कौन सा कहलाएगा, साइडवेज जोन आपका मार्केट का ये जोन कहलाएगा साइडवेज, जहाँ पे कोई trading नहीं होने वाली है। क्लियर। trading कहाँ होगी, या तो मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेके then pull back करे या मार्केट इसको ब्रेकआउट करे। इसको ब्रेकआउट करेगा तो भी ज़्यादा बड़ा जाना नहीं है, 17,400 का जो ऊपर करते हुए आपका एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस है। जब मार्केट इस लेवल को ब्रेक करेगा then अच्छी खासी रैली आपको देखने को मिल सकती है। तो कल का सेशन बहुत ही ट्रिकी होने वाला है क्योंकि वेडनेसडे का दिन है, उसके बाद आपकी वीकली एक्सपायरी है फर्स्ट आपके अगस्त मंथ की, तो काफ़ी ज़्यादा हलचल हो सकती है मार्केट में और वॉलेटिलिटी जो है बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है। तो उस वॉलेटिलिटी को ध्यान में रख के आपको ट्रेड प्लान करना पड़ेगा। इसलिए प्री माइंडेड मार्केट में मत जाइएगा पहले से ही कि ये करना है। आप मार्केट को देखिए, मार्केट ओपन कहाँ पे हो रहा है, क्या प्राइस एक्शन फॉर्म हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग आप डिसीजन लीजिए और करेक्ट डिसीजन अगर आपका होता है तो अच्छा खासा प्रॉफिट अगर मिलता है तो बुक करिए, अदरवाइज अगर लॉस हो रहा है थोड़ा बहुत, अगर आपके अगेंस्ट जा रहा है तो लॉस भी बुक कर लीजिए। ये मत करिए कि लॉस को होल्ड करिए कि प्रॉफिट में कन्वर्ट होगा, ऐसा नहीं होता और सारा कैपिटल आपका चला है कल, क्योंकि कल आपका वेडनेसडे है तो प्रीमियम डीके भी अच्छा खासा होने वाला है। तो फ्रेंड्स I hope आपको बैंक निफ्टी और निफ्टी के एनालिसिस जो समझ में आई होगी, जिससे आपको कल trading में हेल्प आपको मिलने वाली है। तो अभी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और फर्स्ट टाइम हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि इस तरह की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाए, जिससे आपको मिस ना हो इंपॉर्टेंट वीडियोस। और अभी तो हमारे Telegram चैनल को आपने ज्वाइन नहीं किया जरूर ज्वाइन कर लीजिए, जहाँ पर मैं अपने डेली ट्रेड्स का अपडेट पोस्ट करता हूँ, इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली ट्रेड डिसाइड करने में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए एनालिसिस पूरा देखने के प्यारपूर्वक धन्यवाद।